हेलो दोस्तों, Steno Helppp में आप सभी का स्वागत है। आज का डिक्टेशन हमने संपादकीय से लिया है, जिसे हम 90 शब्द प्रति मिनट की गति से बोलेंगे, जो पाँच मिनट की अवधि के लिए होगा, जो आने वाले यूपीएसएससी, यूकेएसएससी, डीएसबीबी के स्किल टेस्ट के लिए बहुत लाभकारी सिद्ध होगा। यह एक संपादकीय लेख है जो हमने योजना पत्रिका से लिया है। डिक्टेशन स्टार्ट करेंगे ठीक दो सेकंड के बाद। रेडी स्टार्ट। भारत में जैविक कृषि पद्धति नई नहीं है, प्राचीन काल से ही हमारे यहाँ इसका प्रचलन रहा है। वर्तमान में जैविक खेती के पुनरुत्थान को समझने के लिए हमें पीछे लौटकर हरित क्रांति युग पर नज़र डालनी होगी। हरित क्रांति और उसके बाद अनाज उत्पादकता में नाटकीय ढंग से अभूतपूर्व वृद्धि हुई, जिसके दूरगामी प्रभाव पड़े। हरित क्रांति के दौरान मिली सफलताओं के समय उर्वरकों और कीटनाशकों का अत्यधिक प्रयोग हुआ, जिससे धीरे-धीरे मृदा की उत्पादकता में कमी आती गई। इसलिए कृषि विज्ञान की दुनिया एक समग्र उत्पादन प्रबंधन प्रणाली के रूप में जैविक खेती को चुनने के लिए मजबूर हुई, क्योंकि यह खेती पर्यावरण और सतत कृषि के अनुकूल है। जैविक खेती आमतौर से वापस प्रकृति की ओर अभियान से जुड़ी हुई है। सरल शब्दों में जैविक खेती रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों से दूर रहती है और इसके अंतर्गत मिट्टी में कचरा, खाद एवं सीवेज खाद, पौधे के अवशेष, खाद्य प्रसंस्करण अपशिष्ट आदि मिलाकर मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने का प्रयास किया जाता है। वर्तमान में जैविक खेती इतनी विकसित हो गई है कि पिछले युग में लौटने मात्र तक सीमित नहीं है, बल्कि उत्पादन की एक वैकल्पिक आधुनिक पद्धति है जो उच्च गुणवत्ता युक्त उत्पादन प्राप्त करने के लिए पूरी तरह से जैविक प्रक्रियाओं पर निर्भर है।
जैविक खेती में विभिन्न तकनीकें शामिल हैं जो पर्यावरण के अनुकूल हैं और मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाती हैं। वे मुख्य रूप से हैं फसल चक्रण, कीटों से बचने और मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए मौसम के अनुसार एक ही क्षेत्र में विविध फसलों को उगाने की तकनीक, हरी खाद का उपयोग करना, पौधे की पत्तियों और पौधे की अपशिष्ट सामग्री, जैविक कीट नियंत्रण, पौधे को कीटों से बचाने के लिए कृत्रिम रसायनों के बजाय जीवित जीवों का उपयोग और वर्मी कंपोस्टिंग, रसोई कचरे और अन्य वनस्पति कचरे के मिश्रण के साथ खाद तैयार करने के लिए विभिन्न कृमियों का उपयोग करके खाद बनाने की प्रक्रिया। भारत में जैविक खेती को बड़े पैमाने पर बढ़ावा देने की ज़रूरत है। इसके लिए कुछ रणनीतियाँ अपनानी होंगी, जैसे विशेषज्ञों की मदद से किसान निर्माता कंपनियों को उनके उत्पादों जैसे जंगली कॉफ़ी, आदिवासी शहद आदि हेतु ब्रांडिंग समर्थन, ताकि उनके उत्पादों का मूल्य संवर्धन हो सके, साथ ही उन्हें जैविक प्रमाण पत्र मिल सके, जो कि किसान को अपने उत्पाद को जैविक के रूप में प्रस्तुत करने, बेचने, लेबल लगाने की अनुमति देता है, जिससे उपयोगकर्ता में उत्पाद के प्रति विश्वास पैदा होता है। जैविक उत्पादों की खुदरा बिक्री, पैकेट बंद करना और लेबल लगाना भी जैविक उत्पादों के प्रचार में महत्वपूर्ण घटक है। जैविक उत्पादों के बाज़ार को एक प्रीमियम बाज़ार माना जाता है, जो मानकों के उच्च स्तर को बनाए रखता है। इन मानकों का पालन उत्पाद की संपूर्ण श्रृंखला में उत्पाद नियोजन से लेकर उत्पादन और उत्पादन के बाद तक किया जाना है। स्टॉप। दोस्तों, यह हमने पाँच मिनट से थोड़ा सा ज़्यादा बोला है। अगर आपने यह डिक्टेशन लिखा है तो इसके ट्रांसक्रिप्शन के लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिखी है। अगर आप नहीं लिख पाएँ तो आप पुनः डिक्टेशन को चलाइए और पुनः लिखिए। दोस्तों, यह डिक्टेशन बिल्कुल जैसा आपके इस चैनल स्किल टेस्ट में बोला जाएगा उसी से लिया गया है, उसी के अनुसार लिया गया है, तो आप इसे ज़रूर लिखें। Thank you so much और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलिएगा।